महराश्ट के वाद अब करनाटक में भी मर्जजदों में लगे लाउडू स्पीकर का मुद्दा गर्मा गया है ये मुद्दा राजनेतिक गल्यारों में चर्चा का विसे बना हुआ है बजरंग दल समिद कई हिंदू संगठनों ने करनाटक सरकार से मजजदों में लगे लाउडू स्पीकरों को बेन करने की मांग की है अब इस मामले पर करनाटक के सीम बसवराज बॉम्बई का भी बयान आया है करनाटक के सीम का कहना है कि किसी को मजबूर करने वाली बात नहीं है उन्होंने कहा कि ये तो हाई कोट का आदेशा और सिर्फ अजान के लिए नहीं है सीम ने कहा कि हर मुद्दे पर बात करके लोगों को समझाना पड़ता है उन्होंने कहा कि ये सभी तरह के लावड्यू स्पीकरों के लिए है आए सुनबाते हैं बसब राजबॉम्माई ने क्या कहा बदादें क मजजदों में लावड्यू स्पीकर पर बिवाद की शुरुआत महराष्ट से हुई जब बीते शनवार को नवनिर्मार सेना के प्रमुक राज ठाकरे ने उत दब ठाकरे सरकार को चेतावनी देते हुए कहा था कि अगर मजदों से लावड्यू स्पीकर नहीं हटाए गए तो मनसे कारकरता मजदों के बाहर हनुमान चाली सा बजाएंगे उनके इस बयान के बाद मुंबई समेथ कई जगे से मनसे कारकरताओं के द्वारा लावड्यू स्पीकर पर हनुमान चाली सा बजाने की खबरें भी सामने आई थी इसके बाद करनाटक में भी मजदों में लावड्यू स्पीकर बेन करने की मांग शुरू हो गई महीं करनाटक की बात करें तो पिछले तीन महीने से सूबा हिजाब और हलाल मीट विवाद को लेकर चर्चा में बना हुआ है पहले स्कूलों में हिजाब बेन का मामला देश भर में छाया रहा इसके बाद हिंदू जन जागरती सिमिती ने हलाल मीट का वैशकार करने की अपील की इसको लेकर भी राज में खूब बवाल देखने को मिला है